आज का हमारा टॉपिक है अयस्क। अयस्क की बात करेंगे जो कि कंपटीशन के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं। वे खनिज जिनसे धातु कम खर्चे में यानी कम लागत में आसानी से प्राप्त होती है, अयस्क कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अयस्क कहलाते हैं। अर्थात अर्थात सभी अयस्क खनिज होते हैं। जो अयस्क होते हैं वो खनिज होते हैं, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं। सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं और जो अयस्क हैं वो खनिज होते हैं, क्योंकि अशुद्धि होती है और खनिज जो है वो शुद्ध होते हैं। अब करते हैं सल्फाइड अयस्क और कार्बोनेट अयस्क की बात करते हैं, क्योंकि दो प्रकार की अशुद्धियां पाई जाती हैं, सल्फाइड की और कार्बोनेट की। अयस्कों के अंदर दो प्रकार की अशुद्धियां पाई जाती हैं, सल्फाइड और कार्बोनेट की। तो सल्फाइड अयस्क की अशुद्धियों को किसके द्वारा, सल्फाइड अयस्क को किसके द्वारा अपन शुद्धिकरण करेंगे, यानी कौन सी क्रिया द्वारा अपन उनसे धातु को प्राप्त करेंगे सल्फाइड अयस्क के द्वारा? तो भर्जन क्रिया विधि है और कार्बोनेट अयस्क के लिए निस्तापन क्रिया विधि है। तो भर्जन क्रिया विधि के अंतर्गत क्या होता है कि A P S two, A P S two को ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्रिया कराने पर एपीओ प्राप्त होता है, और जो कार्बोनेट अयस्क होते हैं उसमें निस्तापन क्रिया विधि के द्वारा, निस्तापन क्रिया विधि के द्वारा धातु प्राप्त की जाती है। जैसे निस्तापन क्रिया विधि A P two O three, A P two C O three को ऑक्सीजन की उपस्थिति में एपी टू ओ थ्री प्राप्त होता है। ये कौन सी निस्तापन क्रिया विधि हो गई और ये कौन सी हो गई भर्जन क्रिया विधि। तो सल्फाइड अयस्कों को किस क्रिया विधि के द्वारा पृथक किया जाता है, धातु को पृथक किया जाता है, अलग किया जाता है सल्फाइड अयस्कों में से, तो कौन सी क्रिया विधि आपका आंसर आएगा भर्जन, और दूसरा आएगा आपको निस्तापन। इसके बाद आगे बढ़ते हैं अपन, ये आपके धातु हैं और ये अयस्क। तो लोहे के अयस्क अगर पूछ ले आपके क्वेश्चन में कि लोहे के अयस्क बताइए, तो क्या बताएंगे? Haematite, magnetite, siderite, limonite. Haematite, magnetite, siderite, limonite. क्या बताएंगे? हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सिडेराइट, लिमोनाइट। अब मैग्नेटाइट का एपी थ्री ओ फोर सूत्र होता है और हेमेटाइट का होता है एपी टू ओ थ्री। तो ये क्या है, मेन मेन जो इंपोर्टेंट सूत्र हैं, फॉर्मूलेज हैं, वो याद रखने हैं आपको। और इसके बाद तांबे के अयस्क की बात करते हैं कि तांबे के अयस्क कौन कौन से होते हैं। तो मेल के मेलेकाइट और चेल्कोसाइट, मेलेकाइट और चिल्कोसाइट। चेल्को मतलब तांबा होता है, चेल्को का अर्थ क्या होता है, तांबा। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं एल्यूमिनियम के अयस्क की। जो एल्यूमिनियम धातु है उसके अयस्क कौन कौन से हैं, तो एल्यूमिनियम के अयस्क हैं आपके बॉक्साइट, क्रायोलाइट। कौन कौन से हैं? बॉक्साइट और क्रायोलाइट। कभी कभी आपके एग्जाम में जो बॉक्साइट है उसका फॉर्मूला पूछ लेते हैं, तो क्या होगा, A L two O three dot two H two O, A L two O three dot two H two O. अब देखते हैं पीवी लेड, लेड होता है जो सीसा, सीसा आपके अयस्क पूछा है, सीसा का अयस्क आपके पूछ ले क्वेश्चन में, तो क्या बताएंगे, गैलेना और सीक साइट, गैलेना और सीक साइट। अब गैलेना का फॉर्मूला क्या होता है? पीवीएस और सीक साइट का क्या होता है? PV two O three PV two O three अब यहाँ देख लो सीक साइट को कैसे याद करेंगे? तो सी सा, सीसा, लेड पीवी सीसा। जो लेड है वो सीसा होता है। तो देखो सीक साइट यहाँ याद हो गया आपको, कहीं नहीं भूलने वाले। ट्रिक बताएँगे, ट्रिक बनेगी तो हम आपको बिल्कुल प्रत्येक की ट्रिक बताएँगे। अब यहाँ चांदी की बात करते हैं। चांदी एजी, एजी के एस को कौन कौन से चांदी के? अर्जेंटाइट, अर्जेंटाइट और सिल्वर ग्लांस। सिल्वर ग्लांस का formula AG two S, AG two S होता है। इसके बाद अपन बात करते हैं जस्ते के एस की। इसके नोट्स जो पीडीएफ है नीचे कमेंट बॉक्स में आप आपको नंबर मिल जाएगा व्हाट्सअप, वहां मेरे को मैसेज कर देना, पीडीएफ मिल जाएगी इस नोट्स की। अब जस्ते की बात करते हैं, जस्ते की। जस्ता होता है जेड एन। अब जेड एन जिंक ब्लेड, इसके एस कौन कौन से? जेड एन एस और कैलामाइन। अब कैलामाइन देखो, केला, केला, कैलामाइन हो रहा है कैलामिन, तो इसमें अपन ने ट्रिक लगाई है आपको याद रखने के लिए। जो केला होता है वो केला होता है, अब बाजार में बिकने वाले केले होते हैं वो सस्ते होते हैं। आप किसी भी फल फ्रूट में देख लेना केले सबसे सस्ते मिलेंगे। तो सस्ता और जस्ता तो एक ही बात है, केला मिन, केला सस्ता होता है तो केला मिन, और जो सस्ता और जस्ता एक ही बात है। याद हो गया ना, कहीं नहीं जाने वाले आप। अब अपन पारे की बात करते हैं, मरकरी। मरकरी माने पारा होता है, पारा। अब इसका एस कौन सा है? सिनेबार, जिसका सूत्र होता है H G S, H G S. बार में पारा चढ़ जाता है, जो बार होता है उसमें पारा चढ़ जाता है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं टिन की, एस एन, जिसका एस कौन सा है? कैसीटेराइट, कैसीटेराइट, कैसेट की राइट जगह पर रखना, टिन जो अपनी कैसेट होती है उसकी राइट जगह पर रखते हैं। इसके बाद मैग्नीज के एस की बात करते हैं। मैग्नीज का एक्स क्या है? पायरोलोसाइट, पायरेलोसाइट। इसका सूत्र क्या होता है? M N O two, M N O two क्या होता है? M N O two. इसके बाद बात करते हैं थोरियम की। थोरियम के एस कौन कौन से हैं? तो थोरियम के एस के हैं सोनोजाइट, सोनोजाइट T H O two, T H O two, इसका क्या होता है फॉर्मूला। इसके बाद बात करते हैं यूरेनियम की। यूरेनियम और रेडियम, यूरेनियम और रेडियम, जिसका एस कौन कौन से हैं? Pitchblende U three O eight, U three O eight. Yellow cake, yellow cake होता है सीमाकारी पार तसरी, यानी जो येलो केक होता है उसमें यूरेनियम का ऑक्साइड का यूज किया जाता है। इसके बाद बात करते हैं कैल्शियम। कैल्शियम अपना जो तत्व है उसके एस्क कौन कौन से होते हैं? जो कैल्शियम धातु है उसके एस्क कौन कौन से होते हैं? तो कैल्शियम के एस्क हो गए कैल्साइट और डोलोमाइट। जो कैल्साइट है उसका फॉर्मूला क्या हो गया? सी ए सी ओ थ्री, और डोलोमाइट का क्या हो गया? C A C O three dot M G C O three. इसके बाद बात करते हैं मैग्नीशियम के एस्क की। Magnesium M G, M G का एक्स डोलोमाइट और कार्नेलाइट, डोलोमाइट और कार्नेलाइट। तो इसका सूत्र C A C O three dot M G C O three और इसका कार्नेलाइट का सूत्र हो गया K C L dot M G C L two six H two O. इसके बाद बात करते हैं पोटेशियम की। पोटेशियम के एस कौन कौन से? तो पोटेशियम के एस की बात करेंगे कार्नेलाइट। कार्नेलाइट का फॉर्मूला क्या होता है? K C L dot M G C L two dot two H two क्या होता है? K C L dot M G C L two dot two H two O और सोरा सोरा ये पोटेशियम के एस्क हो गए। इसके बाद सोडियम की बात करते हैं। सोडियम के एस्क कौन कौन से होते हैं? ग्लोवर साल्ट और रॉक साल्ट। ग्लोवर साल्ट और रॉक साल्ट। जो ग्लोवर साल्ट का फॉर्मूला होता है N A two S O four, N A two S O four. इसके बाद बात करते हैं अपन नोट, जो सोना होता है, सोने की बात करते हैं। सोना सदैव मुक्त अवस्था में, फ्री में पाया, फ्री अवस्था में पाया जाता है। जो स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, जो सोना होता है वो स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। चांदी तथा तांबा मुक्त अथवा संयुक्त अवस्था में, यानी फ्री भी पाए जाते हैं, स्वतंत्र भी पाए जा सकते हैं चांदी तथा तांबा, और संयुक्त अवस्था में यानी किसी के साथ जुड़े हुए अवस्था में भी पाए जा सकते हैं। एस्क का मतलब होता है कि अशुद्धि होती है एस्क के अंदर, उसमें से धातु को अलग किया जाता है तो वो क्या है, स्वतंत्र हो जाती है। स्वतंत्र मतलब शुद्ध अवस्था में प्राप्त हो जाती है। इसके बाद शुद्ध सोना कितना होता है, कितने कैरेट का होता है, तो आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि शुद्ध सोना बताइए कितने कैरेट का होता है, किसे कहेंगे, तो 24 कैरेट को अपन क्या है शुद्ध सोना बोलेंगे। आभूषण में कितने कैरेट का सोना काम में लिया जाता है, जो आभूषण बनाते हैं सुनार, उसमें कितने प्रतिशत का, कितना कैरेट सोना काम में लिया जाता है, तो 22 कैरेट। तो फिर 24 कैरेट होता है, 2% क्या होता है, दो, तो दो कैरेट क्या होता है, 22 भाग का तो सोना होता है, और दो भाग क्या होता है, दो भाग वो अशुद्धि के होते हैं। अशुद्धि कौन कौन सी होती है, तांबा और चांदी की। जो आपके बाजार में सुनार लोग होते हैं वो आपको सुनार गहने बनाते हैं, तो गहने शुद्ध कैरेट होता है, शुद्ध सोना होता है, वो क्या है कि उसमें 2% अशुद्धि मिलाते हैं, दो भाग अशुद्धि के मिलाते हैं, और वो अशुद्धि होती है तांबे और चांदी की। अब आभूषण में अशुद्धि का आपसे परसेंटेज पूछा जाए, आभूषण में अशुद्धि का परसेंटेज बताइए, तो दो तो अशुद्धि होगी, टू बटा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर क्या हो गया, शुद्ध चौबीस कैरेट शुद्ध सोना, और उसके बाद प्रतिशत निकालना है तो 100, तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, जो आपको आभूषण की अशुद्धि पूछे तो पच्चीस बटा तीन परसेंट, पच्चीस बटा तीन परसेंट। इसके बाद बात करते हैं नोट, साबुन का रासायनिक नाम। अब आपसे पूछ ले क्वेश्चन में साबुन का रासायनिक नाम बताइए, तो साबुन क्या होते हैं, साबुन बसी अम्लों के, बसी अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवण होते हैं, सोडियम तथा पोटेशियम लवण होते हैं। अब क्या है कि बसी अम्ल, अब बसी अम्ल कौन से हैं, जैसे तेल है, तेल में क्या होता है, बसी अम्ल और ग्लिसरॉल उपस्थित होता है, तो इसके सोडियम तथा पोटेशियम लवण क्या होंगे, साबुन। सोडियम तथा पोटेशियम लवण क्या होंगे, साबुन। अब क्या है, सोडियम की जो NaOH होता है, क्षार है, NaOH base, base है, तो इसमें सोडियम और पोटेशियम लवण होंगे, तो सोडियम की क्रिया होगी बसी अम्ल से, बसी अम्ल के ही होते हैं ना साबुन, सोडियम तथा पोटेशियम लवण। तो ये क्या है, क्रिया करेगा तो किसका निर्माण करेगा, साबुन का निर्माण करेगा। अब इसके बाद बात करते हैं साबुन की। साबुन पामेटिक तथा स्टीरिक अम्ल होते हैं। साबुन पामेटिक तथा स्टीरिक अम्ल होते हैं। इसकी बनाने की क्रियाविधि क्या कहलाती है? साबुन के बनाने की क्रियाविधि सेपोनीकरण कहलाती है। क्या कहलाती है? सेपोनीकरण। एक नंबर का क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि साबुन बनाने की क्रियाविधि क्या कहलाती है? सेपोनीकरण कहलाती है। और सह उत्पाद में क्या प्राप्त होता है? जो साबुन के बसी अम्ल होते हैं उससे सह जो क्या है कि NaOH है वो तेल से क्रिया करेगा, बसी अम्ल से क्रिया करेगा, तो सह उत्पाद के रूप में क्या प्राप्त होगा? ग्लिसरॉल प्राप्त होगा, जिसे एल्कोहल भी बोलते हैं। जो, जो ग्लिसरॉल का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है? ग्लिसरॉल का कृत्रिम आंसू बनाने में और साबुन को पारदर्शी बनाने में किसका उपयोग किया जाता है? ग्लिसरॉल का उपयोग किया जाता है। जैसे पारदर्शी साबुन का मैं उदाहरण देना चाहूंगा, जैसे पियर्स जो साबुन आता है वो पारदर्शी होता है, तो पारदर्शी किसके कारण होता है? ग्लिसरॉल उसमें ज्यादा उपस्थित होता है, इसलिए क्या है, पारदर्शी होता है। इसके बाद अपन जो ये तो साबुन की बात होगी, अब डिटर्जेंट की बात करेंगे, जो सरफ होती है जिसे कपड़ा धोते हैं अपन, डिटर्जेंट, उसका दूसरा नाम होता है अपमार्जक। अपमार्जक तो उसमें क्या होता है कि पेट्रोल, और पेट्रोल की क्रिया कैसे कराते हैं? H two S O four sulphuric अम्ल से कराते हैं, तो क्या प्राप्त होता है? एल्किल बेंजीन सल्फोनेट। क्या प्राप्त होता है? Alkyl benzene sulphonate, A V S. A से हो गया एल्किल और बी से हो गया बेंजीन और एस से हो गया सल्फोनेट। इसके बाद अपन बात करेंगे डिटर्जेंट की। डिटर्जेंट में साबुन रहित साबुन भी कहा जाता है। जो डिटर्जेंट होता है उसे साबुन रहित साबुन भी कहा जाता है, मतलब साबुन रहित साबुन भी कहा जाता है। कठोर जल के साथ झाग देता है। जो डिटर्जेंट होता है वो कठोर जल के साथ क्या देता है? झाग देता है। इसके बाद अपन बात करना चाहेंगे गिलास की, कांच की। कांच, अब कांच का आपसे रासायनिक नाम पूछ ले तो कांच का रासायनिक नाम होगा सोडियम या कैल्शियम सिलिकेट। सोडियम या कैल्शियम सिलिकेट कांच का रासायनिक नाम हो गया। कांच किसके बने होते हैं? सोडियम तथा कैल्शियम के, कैल्शियम सिलिकेट के बने होते हैं। और कांच को क्या कहा जाता है? अतिशीतित द्रव। अब अतिशीतित द्रव का मतलब ये है कि कई कांच होते हैं, आपने देखा होगा कि घरों में कई कांच होते हैं, वो क्या है कि ऊपर से पतले हो जाते हैं और नीचे से मोटे हो जाते हैं, क्योंकि वे द्रव क्या है बहते कई सालों बाद कांच का ये रूप देखने को मिलता है कि नीचे तो मोटे हो जाएंगे और ऊपर से पतले हो जाएंगे, इसलिए उसे अतिशीतित द्रव कहा जाता है। कांच को क्या कहा जाता है? अतिशीतित द्रव। अब बोलेंगे कि बल्ब और कैमरे लेंस में कौन से प्रकार का कांच यूज किया जाता है, तो फ्लंट कांच। आपके अनुसार उत्तर जाना चाहिए, बिल्कुल सटीक आंसर किया जाना चाहिए, फ्लंट कांच। बल्ब तथा कैमरे लेंस में कौन सा कांच उपयोग में आता है? फ्लंट कांच। इसके बाद खिड़कियां, खिड़कियों के कांच होते हैं और ट्यूबलाइट, ट्यूबलाइट के कांच होते हैं, उसमें कौन सा कांच? सोडा कांच काम में लिया जाता है। कौन सा कांच काम में लिया जाता है? सोडा कांच। अब आता है सर्वोत्तम किस्म का सोना कौन सा है, सर्वोत्तम किस्म का कांच कौन सा है, सोना नहीं सॉरी, सर्वोत्तम किस्म का कांच कौन सा है, तो आपके आंसर जाएगा जैना कांच। कौन सा कांच है? जैना कांच। इसके बाद बात करेंगे अपन पायरेक्स कांच की। इसके बाद बात करेंगे पायरेक्स कांच की। उच्च ताप सहन करने वाली करने की क्षमता किसमें होती है? पायरेक्स कांच में। अब आपसे पूछ ले कि ऐसे कांच का नाम बताइए जो उच्च तापमान, उच्च टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर सहन करने की क्षमता रखता है। तो आपके आंसर क्या जाएगा? पायरेक्स कांच। क्या जाएगा? पायरेक्स। पायरो का मतलब होता है उच्च, उच्च ताप, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे अपन आगे नेक्स्ट टॉपिक की, कॉस्मो, ब्रह्मांड की बात करेंगे। ब्रह्मांड, अब ब्रह्मांड पे अपन का एक देखेंगे कि रूस, अमेरिका और चीन और भारत जो अंतरिक्ष यात्री गए हैं, कौन कौन से अंतरिक्ष यात्री ब्रह्मांड पर पहुंचे हैं। तो इससे रूस से कौन सा गया था? कॉस्मोनॉट, और अमेरिका से एस्ट्रोनॉट, और चीन से टाइकोनॉट, और भारत से व्योमनॉट। ये अंतरिक्ष यात्री कहाँ पहुंचे? ब्रह्मांड पे पहुंचे। सबसे पहले ब्रह्मांड पे भारत से कौन सा पहुंचा? व्योमनॉट, व्योमनॉट। इसके बाद बात करेंगे अपन ब्रह्मांड की उत्पत्ति से सर्वमान्य तथ्य। अब आप ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई थी, वो तथ्य किसने बताया था? सर्वमान्य तथ्य कौन सा है? तो सर्वमान्य तथ्य कौन सा है? तो उसका नाम है महाविस्फोट, बिग ब्रग, बिग ब्रग थ्योरी, जो परिकल्पना किसने दी? जॉर्ज ले ने। जॉर्ज ले जो कि बेल्जियम के, बेल्जियम के वैज्ञानिक हैं, उन्होंने बताया था कि ब्रह्मांड की यूनिट क्या होती है? आकाश गंगा। अब आपसे क्वेश्चन पूछ ले, एक नंबर का क्वेश्चन कि ब्रह्मांड की यूनिट बताइए, तो आपका आंसर जाएगा आकाश गंगा, आकाश गंगा। इसके बाद बात करते हैं टाइम लिमिट की। देखो सबसे पहले क्या आया था, ये जैसे कि आपसे पूछ ले कि हम कैसे बने, जिंदगी कैसे, जन्म हमने कैसे लिया है, ये पृथ्वी कैसे बनी है, तो ये सब मैं इस वीडियो के अंदर तो बताऊंगा ही, लेकिन अगली बार मानव की उत्पत्ति बताऊंगा कि कैसे मानव का जन्म हुआ है, तो वो लेक्चर आप देखना ना भूलें। तो देखिए टाइमलाइन देखते हैं। सबसे पहले क्या आया? ब्रह्मांड आया, और ब्रह्मांड आया 13.7 अरब वर्ष पहले, 13.7 अरब वर्ष पहले। उसके बाद पृथ्वी ने जन्म लिया, पृथ्वी की शुरुआत हुई, पृथ्वी आई, वो कब आई थी? 4.6 अरब वर्ष पहले। क्या कब आई थी? 4.6 अरब वर्ष पहले। उसके बाद जीव आए थे, जीवों ने जन्म लिया। तो जीवों ने जन्म कब लिया था? 3.5 लाख वर्ष पहले, 3.5 लाख वर्ष पहले आंशिक जीव आए थे, जो कि नग्न आंखों से देखे नहीं जा सकते थे। आंशिक छोटे प्रकार के जीव आए थे, आंशिक जो उनका नाम है नील हरित शैवाल। सबसे पहले कौन से जीव आए थे? नील हरित शैवाल। और वो जीव जो, जो जीव आए थे नील हरित शैवाल, जीव की उत्पत्ति किससे हुई? जेल में। जीव की उत्पत्ति किसमें हुई? जेल में। उत्पत्ति के समय ऑक्सीजन क्या थी? अनुपस्थित थी। अब क्या है? ऑक्सीजन उपस्थित है, और ऑक्सीजन से ही हम जी रहे हैं, श्वास लेते हैं, उसमें क्या होती है? ऑक्सीजन। तो आधुनिक, फिर उसके बाद जीव के बाद क्या आए थे? आधुनिक मानव आए थे। और लगभग कब आए थे? 1 लाख वर्ष पूर्व पहले आधुनिक मानव का जन्म हुआ। और टुडे अब चल रहा है, और फ्यूचर में देखते हैं क्या होता है। तो ये इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है। तो सबसे पहले ब्रह्मांड की शुरुआत हुई, उसके बाद पृथ्वी, उसके बाद पृथ्वी, सबसे पहले ब्रह्मांड, उसके बाद पृथ्वी, उसके बाद जीव, और उसके बाद आधुनिक मानव, और उसके बाद आपका टुडे चल रहा है, फिर फ्यूचर। तो फिर इसके बाद अपन देख लेते हैं जो सिद्धांत है, जो सिद्धांत है उसको देख लेते हैं। विशिष्ट सृजन सिद्धांत और स्वतः जनन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? अरस्तु नामक वैज्ञानिक ने। तो अरस्तु नामक वैज्ञानिक ने बताया कि स्वतः जनन का सिद्धांत किसने, किसके द्वारा प्रस्तुत किया? अरस्तु नामक वैज्ञानिक। और जीवाद, जीवोत्पत्ति का सिद्धांत लुई पाश्चर के द्वारा। यहाँ आपका ये टॉपिक कंप्लीट होता है और इस, इसमें हमने बताया है कि अयस्क क्या होते हैं और ब्रह्मांड का जो आगे शेड्यूल बनता गया, जैसे ब्रह्मांड आया, पृथ्वी आई, ब्रह्मांड के बाद जी, पृथ्वी, पृथ्वी के बाद जीव, जीव के बाद आधुनिक मानव। तो ये हम मानव की विकास बताएँगे कि कैसे मानव का विकास आगे हुआ। तो ये हम मानव विकास का टॉपिक आगे करेंगे। आपको बिल्कुल कंपटीशन से यहाँ से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। और यहाँ मेरे सोशल मीडिया की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप मेरे से जुड़ सकते हैं। Thank you so much watching for this video. धन्यवाद आपका। लाइक कमेंट शेयर का सब्सक्राइब करना ना भूलें।